नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। राज तिलक में चार बड़ी खबरों से धमाका करेंगे। सबसे पहले बताएंगे कि लाल डायरी का नाम शाह के मुंह से सुनकर क्यों गहलोत भाग गए हैं। आगे खबर में बात पायलट की करेंगे, जिनकी चुनाव से पहले ही नैया डूब गई है। उसके आगे बताएंगे कि कांग्रेस अगर चुनाव जीतती है तो आखिर कौन मुख्यमंत्री होगा। सस्पेंस हट गया है। सभी खबरों पर विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले एक नजर इस वक्त की हेडलाइंस पर। कर किया नामांकन। खबरों की शुरुआत शाह के तगड़े वार से हिली कांग्रेस पर। Amit Shah ने एक बार फिर लाल डायरी के जिन को उखाड़कर गहलोत को दर्द दे दिया है। लाल डायरी पर शाह ने ऐसा प्रहार किया कि कांग्रेस की धड़कनें बढ़ गई हैं। दरअसल Amit Shah rajasthan की नौवां विधानसभा सीट के कुचामन कस्बे में एक चुनावी रैली को संबोधित कर रहे थे। रैली में गहलोत के काले चिट्ठों पर जमकर प्रहार किया। Amit Shah ने लाल डायरी का जिक्र करते हुए कहा कि
मैं यहां पर नावा वालों को कह सकता हूं कि सबसे भ्रष्ट सरकार अगर कहीं पर रही है तो राजस्थान की सरकार सबसे भ्रष्ट है। अभी मुझे एयरपोर्ट पर कुछ कम्युनिस्ट मित्र मिल गए तो उन्होंने कहा भाई साहब हम तो राजस्थान जा ही नहीं सकते। मैंने बोला भाई क्या बात है, चुनाव आयोग चुनाव देख रहा है, सब पार्टी के लोग प्रचार करते हैं, आप भी जाइए। कि नहीं हमारे झंडे का कलर लाल है, लाल कलर देखकर गहलोत जी भड़क जाते हैं। कुछ भी लाल हो, गहलोत जी को लाल डायरी ही नजर आती है और कुछ नजर नहीं आता है। शिक्षा मंत्री के सामने ट्रांसफर में पैसा लेने का आरोप लगना, देश में कहीं नहीं हुआ। सचिवालय में दो करोड़ और किलो में सोना मिलने की घटना देश में कहीं नहीं हुई। अरे गहलोत जी, शर्म करो, शर्म करो। जिस सचिवालय में आप बैठते हो, आपके नीचे, आपके नाक के नीचे ढाई करोड़ रुपया और एक किलो सोना जब्त होता है। आप किस प्रकार की सरकार चला रहे हो? माताओं, भाइयों, बहनों, काली सिंह बांध के नाम पर दो सौ करोड़ का घोटाला, गरीबों के राशन में सौ करोड़ का घोटाला, वृद्धावस्था के पेंशन में साढ़े चार सौ करोड़ का घोटाला, और घोटालों की सीमा यहां तक बढ़ गई कि अब जांच करने वाले भी कहते हैं छोड़ दो भाई, जहां हाथ डालते हैं वहां से घोटाला नहीं।
Amit Shah ने लाल डायरी के जरिए गहलोत के भ्रष्टाचारों की लिस्ट जनता के सामने रखी। एक एक नेता मंत्री का घोटाला उजागर किया। बताया कि कैसे गहलोत राज में सरकारी खजाने को लूटने का काम किया गया। साथ ही Amit Shah ने पेपर लीक घोटाले पर भी तगड़ा प्रहार किया। कहा कि गहलोत की नाक के नीचे सचिवालय में घोटाले की रकम और सोना छुपाया गया, लेकिन सीएम साहब तमाशा देखते रहे। अब तो ईडी अफसर भी कहने लगे हैं कि राजस्थान में नेताओं के घर जहां भी हाथ डालो खजाना ही खजाना मिल रहा है। वहीं लाल डायरी पर Amit Shah ने ज्यादा जोर दिया। दरअसल कांग्रेस के नेता रहे गुडा ने गहलोत के खिलाफ लाल डायरी का जिक्र सदन में किया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि लाल डायरी में गहलोत के सारे भ्रष्टाचार छुपे हैं, जिसे उन्होंने ठिकाने लगाने के लिए काफी मशक्कत की थी। गुडा के बयान के बाद गहलोत सरकार बैकफुट पर आ गई और अब बीजेपी ने इस मुद्दे को चुनावी मंच पर उठाकर गहलोत को घेरने शुरू कर दिया है। Amit Shah के तगड़े वार से अब गह-, ashok gehlot बौखला उठे हैं। तो अब बात चुनाव से पहले पायलट को लगे 440 वोल्ट के झटके की। sachin pilot की नगरी में अब उनका सियासी सफर और मुश्किलों भरा हो गया है, क्योंकि टोंक विधानसभा सीट पर दो बड़े कांग्रेसी नेताओं ने बगावत कर निर्दलीय नामांकन दाखिल कर दिया। इसमें एक ओर मोहसिन रशीद तो दूसरी ओर कांग्रेस के पूर्व सेवादल जिला अध्यक्ष नईमुद्दीन अपोलो ने भी निर्दलीय नामांकन दाखिल कर चुनावी मैदान में ताल ठोक दी है। इस खबर को सुनते ही sachin pilot के होश उड़ गए हैं, क्योंकि पहले ही उन पर जीत हासिल करने और अपनी इज्जत बचाने का दबाव है। दूसरी तरफ उनके गढ़ के कांग्रेसी ही उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं। sachin pilot और कांग्रेस का गढ़ माने जाने वाले टोंक विधानसभा सीट पर दोनों कद्दावर कांग्रेसी नेताओं के निर्दलीय ताल ठोकने के बाद अब पायलट की सियासी जमीन खिसकती हुई नजर आ रही है। राजस्थान में कांग्रेस के एक धड़े की नाराजगी अब खुलकर सामने आ रही है।
वहीं दूसरी ओर कांग्रेस का वोट बैंक माने जाने वाले एससी वर्ग से भी कांग्रेस के पूर्व पदाधिकारी अशोक बैरवा ने बीएसपी से टिकट लेकर नामांकन दाखिल किया है, जिसके चलते एससी वोट बैंक भी अब कांग्रेस के हाथों से खिसकता हुआ नजर आ रहा है। वहीं बीजेपी से स्थानीय नेता और पूर्व विधायक अजित सिंह मेहता के नामांकन दाखिल करने से सियासी संग्राम रोचक हो गया है। फिलहाल नामांकन दाखिल करने के बाद sachin pilot के सुस्त पड़े चुनावी प्रचार से भी कांग्रेसी नेता कार्यकर्ता मायूस नजर आ रहे हैं। उधर बीजेपी के जिला चुनाव प्रभारी बनाए दक्षिण दिल्ली के सांसद रमेश बिधूड़ी लगातार sachin pilot और कांग्रेस पर हमलावर हैं। ऐसे में अब sachin pilot की मुश्किलें और बढ़ती नजर आ रही हैं। अब देखने वाली बात होगी कि आखिर sachin pilot टोंक में डैमेज हो चुकी कांग्रेस का कैसे कंट्रोल करेंगे। कांग्रेसियों की बगावत अब पार्टी को ले डूबने वाली है। कहीं ना कहीं चैनलों के सर्वे अब सही साबित हो रहे हैं। कांग्रेस का सूपड़ा साफ ना सिर्फ भ्रष्टाचार की वजह से हो रहा है, बल्कि अपनों की बगावत भी उसे ढेर कर रही है। इसी के साथ साथ पार्टी से बगावत करने वाले नेता गहलोत पायलट की जमकर पोल खोल रहे हैं। अब कांग्रेसी नेता मोहसिन रशीद ने टोंक विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल कर sachin pilot पर जमकर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि टोंक वासियों को एक एप्लीकेशन के लिए जयपुर जाना पड़ता है। पायलट कभी स्थानीय मुद्दों पर आमजन के साथ नहीं बोलते, उनकी लोकल समस्याओं का समाधान नहीं करते। टोंक को अब तक ट्रेन नहीं मिली है। टोंक की जनता को स्थानीय नेता चाहिए ताकि उनका काम हो सके। उन्होंने कहा कि जनता के प्यार और सहयोग से पायलट को हराएंगे। तो इस बार कांग्रेसियों की जंग बीजेपी को हराने के लिए नहीं, बल्कि अपनों को ही मात देने के लिए है। अब बात कांग्रेस में मुख्यमंत्री पद को लेकर छिड़ी जंग पर। इस बार अगर कांग्रेस जीतती है तो मुख्यमंत्री कौन बनेगा, इसको लेकर गहलोत ने बड़ा बयान दे दिया है। गहलोत ने कहा कि राजस्थान में अगला सीएम कौन होगा, इसका फैसला पार्टी हाईकमान और विधायक करेंगे। मैंने उन पर सब कुछ छोड़ दिया है, मुझे उन पर भरोसा है। लगातार सीएम की दावेदारी करने वाले गहलोत के इस बयान से सियासी पारा एक बार फिर चढ़ गया है और सवाल उठने लगा है कि आखिर अचानक ऐसा क्या हुआ जो गहलोत के सीएम पद को लेकर उनके सुर बदल गए। दरअसल कांग्रेस में पायलट और गहलोत दोनों के बीच पूरे पांच साल मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर खींचतान रही। इस बीच पायलट ने भी जमकर बगावत की तो गहलोत ने भी उन्हें निकम्मा नकारा तक कह दिया। इस विवाद को थमने के लिए हाईकमान ने गहलोत और पायलट के बीच सुलह कराई। इसके बाद पायलट ने शांति दिखाई, फिर भी दोनों के बीच बगावत की अंदर खाने आग सुलगती रही। ये बात को सियासत भी अच्छे से जानती है, लेकिन बीते दिनों गहलोत ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फिर चौथी बार सीएम बनने की दावेदारी पेश की। इसके बाद कांग्रेस के सियासत में फिर से हड़कंप मच गया। गहलोत ने कहा कि मैं मुख्यमंत्री पद छोड़ना चाहता हूं, लेकिन ये कुर्सी मुझे छोड़ती ही नहीं है और आखिर मैं ये पद क्यों छोड़ूं।
जब जनता मुझे वोट कर रही है तब से ये बहस तेज हो गई है कि अगर कांग्रेस जीतती है तो क्या कांग्रेस में चौथी बार Ashok Gehlot फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे। खैर, अब गहलोत कह रहे हैं कि आला कमान तय करेगा आगे क्या होगा। वहीं दूसरी तरफ पायलट इस उम्मीद में बैठे हैं कि इस बार उन्हें कुर्सी मिलेगी, लेकिन पायलट की उम्मीदों पर पानी फिरता नजर आ रहा है, क्योंकि एक तो सर्वे भी कांग्रेस को जीत नहीं दिखा रहा, दूसरी तरफ गहलोत का कॉन्फिडेंस बहुत कुछ बयां कर रहा है। खैर, आने वाले वक्त में कांग्रेस में बड़ा सियासी बदलाव देखने को मिल सकता है। आखिरी खबर अनोखी और बेहद दिलचस्प है। चुनाव से पहले सूबे में कई पार्टियों ने अपनी फील्डिंग सेट कर दी है, उम्मीदवार नामांकन करवा रहे हैं। इसी बीच एक अजब गजब खबर सामने आई। दरअसल करणपुर विधानसभा क्षेत्र से एक ऐसे प्रत्याशी ने निर्दलीय तौर पर नॉमिनेशन करवाया है जिसका रिकॉर्ड सुनकर हर कोई हैरान है। 78 साल के मनरेगा मजदूर teetar singh अब तक पिछले 50 साल में 30 से अधिक बार चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन हर बार उन्हें सियासी झटका यानी हार ही हाथ लगी है। एक बार फिर वो मैदान में है। कहा जा रहा है कि teetar singh 1970 के दशक से राजस्थान में हर चुनाव लड़ चुके हैं, हर बार उनकी जमानत भी जब्त हुई है, फिर भी 78 साल के teetar singh निराश नहीं है। एक बार फिर वो 25 नवंबर के विधानसभा चुनाव में एक बार फिर अपनी किस्मत आजमाने के लिए तैयार बैठे हैं। करणपुर विधानसभा क्षेत्र से मैदान में उतर रहे निर्दलीय उम्मीदवार ने ये पूछे जाने पर कि अब तक लगभग 30 बार चुनाव हारने के बाद भी वो क्यों चुनाव लड़ रहे हैं, उन्होंने जवाब दिया, मुझे क्यों नहीं लड़ना चाहिए, सरकार को जमीन सुविधाएं देनी चाहिए, ये चुनाव अधिकारों की लड़ाई है। उन्होंने कहा कि वो लोकप्रिय या रिकॉर्ड के लिए चुनाव नहीं लड़ रहे। teetar singh ने दावा किया कि चुनाव लड़ना अपने अधिकारों को हासिल करने का एक हथियार है जिसकी धार उम्र के साथ कम नहीं हुई है। उन्होंने पंचायत से लेकर लोकसभा तक हर चुनाव लड़ा है, लेकिन हर बार उन्हें हार का सामना करना पड़ा। वो एक बार फिर उसी जुनून और उत्साह के साथ तैयारी कर रहे हैं। राजतिलक में आज के लिए इतना ही। नई चुनावी खबरों के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।